गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम भाग्यम में और भाग्यम के इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है, हम ऐसा क्या करें, किन बातों को करना अवॉइड करें जिससे आज के दिन को हम और भी बेहतरीन बना सकते हैं। और आप तो जानते ही हैं कि इसके लिए हम 1 से लेकर 9 मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। कौन सी होगी आपकी रीडिंग, एक उदाहरण देकर आपको बताना चाहती हूँ। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 19 यानी कि 19, तो 1 और 9 को जब आप जोड़ेंगे तो जोड़ आएगा नंबर 10। शून्य को हम काउंट नहीं करेंगे, हम करेंगे 1 को काउंट, तो 1 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 27 october 2023। आज की तारीख 27 यानी 2 और 7 को जब हम जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 9। नंबर 9 के स्वामी होते हैं मंगल, जो कि होते हैं बहुत ज्यादा चंचल। तो उनका क्या इंपैक्ट पड़ेगा 1 से लेकर 9 मूलांक तक के जातकों पर, आज हम जानेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आज मैं आपको बताने वाली हूं एक बहुत ही जबरदस्त और आसान सा उपाय जिससे कि आप अपने घर की ऊर्जाओं को पूरी तरह से शुद्ध कर सकते हैं। आपको करना क्या होगा, कुछ विशेष दिन होते हैं जैसे कि जिन्हें उग्र दिन कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल मंगलवार है, गुरुवार है, शनिवार है, इन दिनों को थोड़ा उग्र दिन माना जाता है। या तो आप ऐसे किसी दिन या फिर आप अमावस के दिन या पूर्णिमा के दिन, अगर आपको लगता है कि आपके घर में बहुत ज़्यादा कलेश होता है, आपस में लोगों की नहीं बनती है, या आप बहुत ज़्यादा हैवीनेस आपको घर में फील होती है, तो उसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। अ, पता है, अ, नीचे से जो जियोपैथिक रेज जाती हैं, आज हमारे घर हैं, बिल्डिंग्स हैं, लेकिन एक समय पर वहाँ कहीं ना कहीं नीचे से अर्थ की कुछ ऐसी रेज होती हैं जो कि बहुत ज़्यादा बीमारियां भी क्रिएट कर सकती हैं। तो वो सभी रेज को कैसे हम कंट्रोल करेंगे, प्लस हमारे घर में इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स होते हैं, उनसे भी कुछ नेगेटिव रेज निकलती हैं। तो आपको क्या करना है, कोशिश करें कि अपने घर के अंदर रोज़ आप कोई ना कोई भजन, कोई मंत्र, आप किसी भी धर्म या समुदाय के हों, आपके धर्म और समुदाय के अनुसार प्रार्थना करने के कोई भी मंत्र, स्तुति आदि दिया गया हो, वो आपको रोज़ अपने घर में प्ले करनी है। ये एक आप नियम बांध लीजिए सुबह का। उसके अलावा आपको क्या करना है कि जो मैंने आपको विशेष दिन बताए थे, उन दिनों पे आपको अपने घर के चारों कोनों में, जो आपके घर के चार कॉर्नर हैं और साथ ही साथ बिल्कुल बीच में ब्रह्म स्थान में आपको दीपक लगाने हैं। दीपक किस चीज़ के? सरसों के तेल के दीपक आपको जलाने हैं, जिसके अंदर आपको छोटा सा टुकड़ा आपको डालना है नमक का, जो रॉक सॉल्ट आता है आपको उसका छोटा सा टुकड़ा डालना है। अगर रॉक सॉल्ट नहीं हो तो आप सामान्य घर के खाने का नमक भी आप उपयोग में ले सकते हैं। इसके अलावा आपको 2 लौंग डालनी है हर एक दीपक में, और कम से कम दीपक के अंदर आपको इतना तेल डालना है कि वो आधा घंटा एक घंटा प्रज्वलित रह सके।
और ये आप कार्य करेंगे संध्या के समय। उस समय पर आप कोई भी जिन भी इष्ट देव को आप मानते हैं, उदाहरण के तौर पर अगर आप हनुमान जी की उपासना करते हैं तो आप उनके मंत्र या उनकी चालीसा, बजरंग बाण या हनुमान बाहुक का पाठ लगा सकते हैं। अगर आप भगवान शिव के उपासक हैं तो आप उनका जो रुद्र स्वरूप है, उनका जो उग्र स्वरूप है, भैरव स्वरूप है, आप उनका जो है उपासना, उनकी स्तुति आप चला सकते हैं। इस प्रकार से आप अपने घर में कोई भी जो आपके इष्ट देव हैं उनके उग्र स्वरूप का आपको उपासना लगानी है। और उसके बाद कुछ देर तक जब भी आप उस दीप को प्रज्वलित करेंगे तो परमात्मा का स्मरण करके कहेंगे कि हे परमात्मा, मेरे घर में किसी भी प्रकार की अगर कोई नकारात्मक ऊर्जा है वो आप पूरी की पूरी इसमें जला के भस्म करें। तो आप देखेंगे कि कितना अच्छा पॉजिटिव रिजल्ट आपको प्राप्त होगा। तो आइए दोस्तों, बिना देर किए अपने कार्यक्रम की हम आज शुरुआत करते हैं और जानते हैं आज यानी कि 27 अक्टूबर 2023 मूलांक एक के लिए हमारे एंजल एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं। और हमसे कहा जा रहा है, एयर गार्डियन का कार्ड है, मूलांक एक के जातकों को कहा जा रहा है कि थोड़ा सा आज आपकी विचारधारा आपको परेशान कर सकती है, आपके कार्यों में बाधा आ सकती है, थोड़ा सा आप स्ट्रेसफुल रह सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना होगा कि थॉट प्रोसेस में चेंज लेकर आए। कहते हैं कि मोल्ड हो जाना चाहिए समय और परिस्थिति अनुसार। तो आपको आज क्लियर कहा जा रहा है कि टाइम आपके फेवर का आज का नहीं लग रहा है, क्योंकि आपके विचारों में बहुत ज़्यादा खिन्नता आज रहेगी। तो ऐसे में आपको क्या करना है, अगर आपको कोई विशेष कार्य है तो कार्य आपको पूर्ण कराने के लिए थोड़ा अपनी विचारधारा में परिवर्तन लाना होगा। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमारे एंजल एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 27 अक्टूबर 2023 के लिए और मूलांक दो के लिए हमको कहा जा रहा है, लेडी का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है आज का जो दिन है वो ग्रोथ का है, आज का जो दिन है वो रिजल्ट का है। कुल मिलाकर आज का दिन आपको ग्रोथ प्राप्त होगी, धन धान्य से परिपूर्ण होंगे। कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटीज आपको प्राप्त हो सकती हैं जो कि आपके आगे बढ़ने में सहायता करेंगी। विशेष तौर पर एक महिला से, महिला मित्र हो सकती हैं, आपकी माताजी हो सकती हैं, आपके पार्टनर हो सकते हैं, या आपकी कलीग हो सकती हैं, या बॉस हो सकती हैं। कुल मिला के एक महिला के द्वारा आपको आपको एक पॉजिटिविटी और साथ ही साथ आपको प्रॉफिट भी उनसे होगा। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमारे एंजल एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 27 अक्टूबर 2023 के लिए और मूलांक तीन के लिए हमको कहा जा रहा है, she wolf का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि उदासीन व्यवहार आपको छोड़ना पड़ेगा। कोई भी अगर आपको कार्य करना है उसमें आपको पैशन आपका दिखाई देना चाहिए। आपको सफलता अगर चाहिए तो उस कार्य के प्रति आपका जज्बा भी तो होना चाहिए, पैशन दिखना चाहिए। जितना ज़्यादा पैशनेटली आप आज का काम करेंगे, जो भी आपका प्रोफेशन है या रिलेशनशिप की अगर हम बात करते हैं, वो उतना ही ज़्यादा ग्रो करेगी, उतना ही ज़्यादा वो सक्सेस करेगी। खास तौर पर आपको अपने व्यवहार के अंदर भी थोड़ा पैशन लाना होगा, थोड़ी एनर्जी आपकी लगनी चाहिए कि आप जो है सामने वाले व्यक्ति को प्रभावित कर पाएं अपने कार्य से। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें परमात्मा, हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 27 october 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमको कहा जा रहा है, वाटर गार्डन का कार्ड है, कहा जा रहा है कि आज के दिन बहुत अधिक भावुक आप महसूस कर सकते हैं, बेवजह रोना भी आ सकता है या फिर किसी ने दिल दुखाया हो तो वो बात याद आ सकती है। तो आज के दिन आपको क्या करना है कि आपके इमोशंस आपके काम पर भारी ना पड़े, आपके इमोशंस आपके कार्यों को, बनते बनाए कार्यों को ना बिगाड़ दें। तो बहुत ज़रूरी है आज आपको उनके साथ कनेक्ट होना। छोटे बच्चे जब होते हैं ना तो वो ज़रा ज़रा सी बात पर रो लेते हैं, लेकिन बड़े होने के बाद हम क्या सोचते हैं, हमें रोना नहीं है, हमें रोना नहीं है। लेकिन यकीन मानिए कभी-कभी अपने आंसुओं को निकाल देने से बहुत सारी ऐसी एनर्जीज से हम मुक्त हो जाते हैं जो कहीं ना कहीं हम होल्ड किए बैठे होते हैं। ज़रूरी नहीं आप किसी दूसरे व्यक्ति को बताएं और उसके बाद अपनी उस चीज़ की खिल्ली उड़वाएं, बल्कि आप बैठें परमात्मा के पास, घर में, मंदिर में जाकर आप बैठे और उनसे अपने दिल की बात कहें। ये आपको आज करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप इमोशनली आज बहुत ज़्यादा आप डाउन महसूस करेंगे। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं आज 27 october 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमको कहा जा रहा है, ड्रम का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आपकी एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, लेकिन एक मुश्किल है कि आप एक जगह कॉन्सेंट्रेट होकर टिक कर काम नहीं कर पा रहे हैं। आपको क्या करना है, जो भी आप काम करना चाहते हैं ज़िंदगी में, जो भी कुछ आप हासिल करना चाहते हैं, उसके लिए आपको क्या करना है कि प्रॉपर प्लानिंग आपको तैयार करनी है। बिना प्लानिंग के अगर आप कार्य करेंगे तो आपका नुकसान हो सकता है। तो प्रॉपर प्लान करें, प्रॉपर मैनेजमेंट करें, रिसर्च करें, उसके बाद आप आगे बढ़ें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 27 october 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमको कहा जा रहा है, लेडी का कार्ड है। आज का जो दिन है वो अवार्ड और रिवॉर्ड का है। आज आपको सामाजिक रूप से लोग बहुत ज़्यादा पसंद करने वाले हैं, मान सम्मान की प्राप्ति हो सकती है। कुल मिला के आज का जो दिन है वो ग्रोथ को चेरिश करने का है, एंजॉय करने का है। कहीं ना कहीं लोगों के बीच में आपकी जो पर्सनालिटी है, जो भी आप कुछ काम कर रहे हैं, वो बहुत ही ज़्यादा प्रभावित करने वाला है। लोग आपसे इम्प्रेस होने वाले हैं और आपसे कनेक्ट होने वाले हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमारे एंजल एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 27 october 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमको कहा जा रहा है, डायरेक्शन गार्डन का कार्ड है चूज your path. आपको कहा जा रहा है बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन के स्टेट में आज आप हो सकते हैं कि आज मैं क्या करूं, आज मैं कौन सा रास्ता चुनूं, आज मुझे कौन सा काम करना चाहिए। तो डिवाइन आपको कह रहे हैं कि आज का जो दिन है उसमें कंफ्यूजन के स्टेट में आप रहेंगे, तो ऐसे में क्या करना है, कोई भी महत्वपूर्ण डिसीजन आपको आज नहीं लेना है। कहीं भी पैसे का लेन देन है कुछ है, उससे आपको आज बचना चाहिए। साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि थोड़ा सा शांत भाव में रहें, मेडिटेशन करें, अपनी इनर सोल के साथ कनेक्ट हो और उसके बाद ही कोई निर्णय लें। अगर आप आज के दिन बैलेंस महसूस नहीं कर पा रहे हैं, भीतर से अच्छा फील नहीं कर रहे हैं, तो किसी भी प्रकार का इन्वेस्टमेंट या कमिटमेंट ना करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 27 october 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमको कहा जा रहा है, स्टैग का कार्ड है ट्रस्ट एंड थ्राइव। आपको कहा जा रहा है यकीन कीजिए अपने टैलेंट पर, परमात्मा पर और इस समय पर भी। आज का जो दिन है वो भरोसा करें, जो भी काम करना चाहते हैं झिझकने की ज़रूरत नहीं है, डरने की ज़रूरत नहीं है, बेझिझक होकर आप आगे बढ़ें। जो भी कुछ आपकी प्लानिंग पिछले कुछ दिनों से चल रही थी, कोई प्रोजेक्ट आपका चल रहा था आपके मित्रों के साथ, आपके कलीग्स के साथ, जो भी कुछ आप करना चाह रहे हैं, जस्ट गो विद it. आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमारे एंजल एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 27 october 2023 के लिए। और मूलांक नौ के लिए हमसे कहा जा रहा है, जो कि आज की तारीख का भी मूलांक है और हम मूलांक नौ की बात कर रहे हैं। देखिए कितना अच्छा कार्ड है, लेडी का कार्ड है। आज के दिन ये कार्ड तीन बार रिपीट हुआ है और क्लियर कहा जा रहा है मूलांक नौ के जातकों को कि आज का दिन हाई एनर्जी का है, आज का दिन सक्सेस का है। आज का जो दिन है, क्योंकि पेंटाग्राम आ रहा है, पेंटेकल है, जो आपको क्लियरली कह रहा है कि धन धान्य से परिपूर्ण आज आप होने वाले हैं। कुछ सरप्राइज गिफ्ट्स भी मिल सकते हैं आपको। कुल मिला के लव और सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से, हर तरीके से आज आपके लिए फेवरेबल दिन है। आपका दिन शुभ हो। तो दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो यहाँ दिए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मिलूंगी आपसे हमारे कल के एपिसोड में, तब तक के लिए आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।
नफरत करते हैं लोग।